हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel technicalpravachan में। दोस्तों यहाँ पे स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि सेल में जो है बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी आ चुकी है फ्रेंड्स, और ये बहुत बड़ा अपडेट है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, फटाफट हम लोग समय जाया ना करते हुए सीधे अपने जो है कि Video पे चलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे सारा कुछ देखेंगे हम लोग। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है कि एक दो हज़ार बाईस लिखा हुआ है और ये उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस को पब्लिश हो चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे सारा कुछ हम लोग इन्फॉर्मेशन जानेंगे। और ये फ्रेंड्स जो है कि इंटर लेवल पास से लेकर के आईटीआई और प्लस जो है कि एग्जीक्यूटिव लेवल तक की वैकेंसियाँ हैं। यहाँ पे हम लोग सारा कुछ डिटेल्स में देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आप लोगों से मेरा सिर्फ एक यही रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल को पहली बार वॉच कर रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe जरूर करें और अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे स्पेशली टेक्निकल वैकेंसी कोई भी आती है तो मैं आपको सरल भाषा में जो है कि अपडेट करने की और समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग देखेंगे यहाँ पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि लिखा हुआ है steel authority of India limited, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरप्राइजेस। तो ये दोस्तों पीएससी है यानी कि पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये राउरकेला स्टील प्लांट जो कि उड़ीसा में पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग सारा कुछ डिटेल्स में देखने वाले हैं। Rourkela steel plants a unit of steel authority of India, a Maharatna public sector enterprises and a leading steel making company of India. यानी दोस्तों इसका इस्पात के क्षेत्र में जो है कि सबसे बड़ा जो है कि उद्योग है। ठीक है, और एक ये महारत्न कंपनी है। तो हम लोग ज़्यादा ना जानते हुए सीधे चलेंगे अपने मेन फोकस पे, जो हम लोगों का जो देखना है वैकेंसी किस टाइप की है, कैसी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं एग्जीक्यूटिव की टोटल जो है कि यहाँ पे आठ पोस्टें दिखा रही हैं। ठीक है, असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी की। बाकी हम लोग बात करेंगे नॉन एग्जीक्यूटिव की। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देखते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव के बारे में। तो पोस्ट यहाँ पे देखेंगे operator cum technician boiler operator का यहाँ पे एस थ्री ग्रेड है, जो कि पी एस यूज़ में एक अलग ही पे स्केल का ग्रेड चलता है, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। यहाँ पे टोटल वैकेंसियों की संख्या थर्टी नाइन है। ठीक है, बाकी माइनिंग फोरमैन के हम लोग देखेंगे एस थ्री ग्रेड का है, ट्वेंटी फोर पोस्ट है। सर्वेयर का हम लोग देख लेते हैं, टोटल फाइव पोस्ट है। माइनिंग मेट का हम लोग देखेंगे एस वन ग्रेड का है, तो ये टोटल फिफ्टी फाइव परसेंट पोस्टें हैं, पचपन पोस्ट हैं। बाकी फायर ऑपरेटर का हम लोग यहाँ पे पच्चीस पोस्ट देख रहे हैं और fireman cum fire engine driver के यहाँ पे छत्तीस पोस्ट देख रहे हैं। Attendant cum technician training H M V के यहाँ पे तीस पोस्टें देख रहे हैं। बाकी दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं फटाफट। तो यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के बारे में हम लोग देखेंगे तो मैकेनिकल से जो है कि पंद्रह पोस्टें हैं, सॉरी, और यहाँ मेटलर्जी से जो है कि पंद्रह पोस्टें हैं, इलेक्ट्रिकल से फोर्टी पोस्टें हैं और सिविल से टोटल पाँच पोस्टें हैं और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन से पाँच पोस्टें हैं। बाकी अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के बारे में हम लोग बात करेंगे तो फिटर की नौ पोस्टें हैं, इलेक्ट्रीशियन की दस पोस्टें हैं टोटल और मशीनिस्ट की बारह पोस्टें हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम लोग फटाफट आगे और बढ़ते हुए देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखेंगे असिस्टेंट मैनेजर एग्जीक्यूटिव जो पोस्ट था वहाँ बी बीटेक होना चाहिए और साथ में जो है दोस्तों उनके साथ जो है कि पीजी डिग्री या डिप्लोमा इंडस्ट्रियल सेफ्टी में होना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट का। ठीक है, और उनके पास जो है कि उड़िया लैंग्वेज की जानकारी उनको होना चाहिए। ठीक है, ये सारी चीज़ें रहीं। बाकी हम लोग बात करेंगे operator cum technician boiler operation के बारे में, जो एस थ्री ग्रेड का है, तो उनकी एज की बात करें तो अट्ठारह से तीस साल रहेगा उनका एज बाउंडेशन। बाकी हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे मैट्रिकुलेशन के साथ साथ तीन साल का उनके पास डिप्लोमा होना चाहिए और बॉयलर अटेंडेंट का उनके पास फर्स्ट क्लास का सर्टिफिकेट होना चाहिए। बाकी हम लोग बात करेंगे माइनिंग फोरमैन की। ठीक है, तो माइनिंग फोरमैन का हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, तो एस थ्री ग्रेड का है और उनका अट्ठारह से अट्ठाईस ईयर जो है कि ये है एज बाउंडेशन, और मैट्रिकुलेशन तीन साल का होना चाहिए, डिप्लोमा हो, मैट्रिकुलेशन के साथ साथ तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए माइनिंग में, ठीक है दोस्तों। और उनके साथ साथ दोस्तों field after obtaining mining foreman का जो है कि इनके दो, दोस्तों इनके पास जो है कि एक साल का जो है कि माइनिंग से रिलेटेड फील्ड का जो है कि सर्टिफिकेट होना चाहिए एक साल का। बाकी सर्वेयर के बारे में हम लोग बात करेंगे, अठारह से अट्ठाईस ईयर हैं और यहाँ पे हाई स्कूल के साथ तीन साल का जो है फुल टाइम डिप्लोमा होना चाहिए माइनिंग में, या फिर इनके पास जो है कि माइनिंग एंड माइनिंग सर्वे आप जो है कि गवर्नमेंट से जो है कि इनके पास डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर जो है दोस्तों उनके पास वैलिड माइनिंग सर्वेयर सर्टिफिकेट होना चाहिए कंपिटेंसी जो डीजीएमएस जारी करती है, एक साल का इनके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। बाकी दोस्तों हम लोग बात करेंगे आगे Operator cum Technician ट्रेनिंग के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ भी दे रखा है मैट्रिकुलेशन और तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, जो कि मैकेनिकल, मेटलर्जी, सिविल, इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स में होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। बाकी हम लोग बात करेंगे आगे फायर ऑपरेटर ट्रेनिंग के बारे में। इसमें दोस्तों ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, या तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। बाकी हम लोग फटाफट आगे देख ले, और इसमें हैवी लाइसेंस की भी ज़रूरत पड़ेगी। बाकी हम लोग fireman cum fire engine driver के बारे में देख लेना चाहिए, देख लेते हैं। तो यहाँ पे हाई स्कूल होना चाहिए और साथ में हैवी लाइसेंस होना चाहिए और एक ईयर का जो इनके पास जो है कि पोस्ट क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ठीक है, हैवी मोटर जो है कि चलाने का गाड़ी, ठीक है। बाकी यहाँ पे हम लोग फटाफट आगे देखेंगे माइनिंग मेट का। तो माइनिंग मेट में दोस्तों हाई स्कूल होना चाहिए और वाइलिंग माइन मेट का जो है कि सर्टिफिकेट डीजीएमएस जो जारी करती है वो होना चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अटेंडेंट कम टेक्नीशियन में होना चाहिए, क्या देखेंगे हम लोग, हाई स्कूल प्लस आईटीआई होना चाहिए, फीटर इलेक्ट्रीशियन या मशीनिस्ट ट्रेड से, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी attendant cum technician training HMV में देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों हाई हाई स्कूल के साथ साथ हैवी मोटर ड्राइविंग का लाइसेंस होना चाहिए और प्लस जो है दोस्तों उनके पास एक साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए गाड़ी चलाने का, ठीक है। तो ये रहा सारा कुछ डिटेल्स। बाकी हम लोग आगे देखेंगे फटाफट। अब यहाँ पे पे स्केल के बारे में हम लोग देख लेते हैं कितनी सैलरी मिलेगी। तो फ्रेंड्स एक बार थोड़ा सा बात कर लेते हैं Executive के बारे में। तो यहाँ पे देखेंगे पचास हज़ार से लेके एक लाख साठ हज़ार रुपये तक बेसिक रहेगी, ई वन पोस्ट में उनका ज्वाइनिंग होगा, ठीक है। बाकी जो अदर अलाउंसेस हैं उनको मिलते रहेंगे। बाकी यहाँ पे नॉन Executive का हम देख लेते हैं तो सारा कुछ जो है दोस्तों यहाँ पे हम देखेंगे एस थ्री ग्रेड का छब्बीस हज़ार छः सौ रुपये मिनिमम बेसिक है, अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस एस थ्री ग्रेड में उनकी ज्वाइनिंग होगी, प्लस तीन परसेंट इंक्रीमेंट उनका लगता रहेगा और अदर अलाउंसेज उनके साथ मिलते रहेंगे। और जो एस वन ग्रेड का है दोस्तों वहाँ पे पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये तक बेसिक है, बाकी तीन percent increment plus other allowances मिलते रहेंगे, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं ट्रेनी का। तो ट्रेनी में जो मतलब रिक्रूट होंगे उनको फर्स्ट ईयर में सोलह हज़ार सौ रुपये मिलेंगे, बाकी अट्ठारह हज़ार तीन सौ सेकेंड ईयर में मिलेंगे। और दोस्तों जैसे दो साल वो उनका हो जाता है उसके बाद जो है कि उनको रेगुलराइज किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे, जो कि इनका एग्ज़ाम पेपर कैसे होगा, मोड ऑफ सिलेक्शन इनका क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग जानते हैं कि एग्ज़ाम में सीबीटी होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। और दोस्तों यहाँ पे द जो सीबीटी है वो सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, जो कि दो सेक्शन में बटे होते हैं। पहली बात तो ये है, हम लोग देखेंगे अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए एचएमबी या fireman cum fire engine driver जो ट्रेनिंग है उनके लिए क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों 20 क्वेश्चन उनको टेक्निकल नॉलेज दिए जाएंगे 100 में से, और 80 क्वेश्चन जो है जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट होंगे। बाकी दोस्तों ऑल अदर पोस्टों के लिए 50 क्वेश्चन जो है टेक्निकल रहेंगे, बाकी 50 जो है नॉन टेक के क्वेश्चन रहेंगे। ठीक है दोस्तों, बाकी यहाँ पर हम लोग देखेंगे मिनिमम क्वालिफाइड का क्या है। तो जो अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस हैं उनके लिए 50 परसेंटाइल है, 40 परसेंटाइल इनके लिए हैं जो ओबीसी एससी एसटी के कैंडिडेट हैं। क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो ओबीसी एससी एसटी के कैंडिडेट हैं उनको जो है कि थोड़ा सा जो है कि रिजर्वेशन दिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी हम लोग बात कर लेते हैं आगे फटाफट। तो फ्रेंड्स देखते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे। तो दोस्तों फिजिकल भी होना है, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे फिजिकल में क्या है। तो candidates who qualify the CBT fire operator and fire cum fire engine driver, तो वो दोस्तों उनके लिए क्या है, फिजिकल एबिलिटी टेस्ट होगा। वो टेस्ट कैसा रहेगा तो यहाँ पे हम देखेंगे। और ये दोस्तों मैं बता दूं आपको कि जितने कैंडिडेट पास होंगे, जितनी पोस्टें हैं उसके 3 गुना लड़कों को पीएटी में बुलाया जाएगा। और यहाँ पे हम देखेंगे तो पैंसठ के जी का वज़न लेकर के उनको 100 मीटर तक दौड़ना होगा, मतलब जाना होगा, और 100 मीटर 10 मिनट में उनको स्विमिंग करना होगा। बाकी फायर टेंडर के लिए उनके पास ड्राइविंग टेस्ट भी होगा। ऑप्शनल क्या है, ये तो नेसेसरी हैं ये तीनों पॉइंट। बाकी ऑप्शनल में क्या है, 3 मीटर उनको जो है कि किसी चीज़ों पे जो है रोप के सहायता से चढ़ाया जाएगा। हाई जंपिंग होगी 135 सेंटीमीटर की, 3 चांस दिए जाएंगे। और लॉन्ग जंपिंग होगी 3 मीटर की, उसमें भी आपको 3 चांस दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये रहा। बाकी हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हम लोग फ्रेंड्स देख लेते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्टों के लिए जो है कि यहाँ पे जो फिजिकल पैरामीटर्स हैं वो क्या है। तो 155 सेंटीमीटर जो है मिनिमम हाइट होनी ही चाहिए, फीमेल के लिए 143 सेंटीमीटर हाइट होना ही चाहिए। तो दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि मैं आपको बता दूं कि ये जो भर्ती है ये मेल या फीमेल दोनों कैंडिडेट भर सकते हैं। नहीं तो मैक्सिमम जगह पे टेक्निकल वैकेंसियों में जो है कि महिलाओं को जो है कि वैकेंसी नहीं होती है। यहाँ पे फ्रेंड्स फीमेल कैंडिडेट्स भी जो वॉच कर रही हैं मेरे चैनल को वो जो है कि बिल्कुल देख सकते हैं, यहाँ पे बिल्कुल अप्लाई कर सकती हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे हम लोग आगे बात करेंगे तो friends test centre exam centre कहाँ रहेगा ये देख सकते हैं सीबीटी का। तो राउरकेला रहेगा, भुवनेश्वर, कटक, विशाखापत्तनम, रांची, कोलकाता और रायपुर में रहेगा। ठीक है। और यहाँ पे फ्रेंड्स फ़ीस कितनी लगनी है, हम लोग एप्लीकेशन फ़ीस ये देख लेते हैं। तो असिस्टेंट मैनेजर का सात सौ रुपये फ़ीस लगना है। बाकी पाँच सौ रुपये दोस्तों जो है कि जो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं, बाकी जो आईटीआई के कैंडिडेट हैं तो उनके लिए जो है कि सौ रुपये फ़ीस लगना है। ठीक है, तो ये सारा चीज़ रहा। और यहाँ तीन सौ रुपये लगना है सारे। और एस सी एस टी और जो डिसेबिलिटी कैंडिडेट हैं या एक सर्विसमैन हैं उनके जो है कि यहाँ पे फीस में कंसेशन दिख रहे हैं। हालांकि जो है कि जो उनके लिए है वही है। तो फ्रेंड्स ये रही ज़रूरी जानकारी। बाकी दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको Video अच्छा लगा होगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट Video में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.